नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
niyojan niti को लेकर छात्रों के Jharkhand बंद का बीजेपी कर रही समर्थन। niyojan niti को लेकर नाराज छात्र एक तरफ Jharkhand बंद करने की तैयारी में जुटे हुए हैं, वहीं दूसरी ओर छात्रों के इस आंदोलन पर सियासत भी शुरू हो गई है। niyojan niti के मुद्दे पर छात्रों के इस आंदोलन के पीछे भारतीय जनता पार्टी का हाथ होने का आरोप सत्तारूढ़ दल Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राजद के द्वारा लगाया जा रहा है। ऐसे में 10 अप्रैल को Jharkhand बंद और 8 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास घेराव की घोषणा ने इस मुद्दे पर जारी सियासत को और तेज कर दिया है। बता दें, भारतीय जनता पार्टी ने छात्रों के इस आंदोलन को नैतिक समर्थन देने की घोषणा करते हुए Hemant सरकार पर जमकर निशाना साधा है। भाजपा विधायक अमर कुमार बाउरी ने वर्तमान सरकार को छात्र विरोधी बताते हुए कहा है कि यह नाराजगी छात्रों की स्वाभाविक है, क्योंकि जो वादा करके Hemant सरकार सत्ता पर बैठने का काम किया उसे पूरा करने में अब तक विफल रही है। ऐसे में नौकरी नहीं मिलने से नाराज छात्र सड़कों पर हैं और सरकार से जवाब मांग रहे हैं कि कहाँ गया वह वादा जिसमें 5 लाख नौकरी हर वर्ष देने का आपने घोषणा की थी और नौकरी नहीं देने पर बेरोजगारी भत्ता देने की बात कही थी। Jharkhand के दक्षिणी हिस्सों में बुधवार को मौसम में बदलाव के आसार हैं। राजधानी समेत आसपास के क्षेत्रों पर हल्के बादल छा सकते हैं। कहीं-कहीं गरज के साथ छिटपुट या हल्की बारिश भी हो सकती है। इस दौरान मेघ गर्जन के साथ वज्रपात भी होने का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम में होने वाले इस आंशिक बदलाव के कारण तापमान में 2 से 3 डिग्री के नीचे गिर जा सकता है, लेकिन इसके बाद गुरुवार से मौसम साफ हो जाएगा और फिर गर्मी तेज बढ़ेगी। बता दें, मौसम विभाग के अनुसार राज्य के दक्षिणी हिस्सों से लेकर तमिलनाडु के अंदरूनी हिस्से तक एक टर्फ लाइन बनी हुई है। इसके प्रभाव से नमी Jharkhand में प्रवेश कर रही है। अगले 24 घंटे के बाद यह कमजोर हो जाएगा और राज्य के ऊपर से बादल छट जाने का अनुमान है। Jharkhand के उत्तरी हिस्सों में इसका असर नहीं होगा। Jharkhand डीजीपी ने चतरा एसपी और जवानों को किया सम्मानित। चतरा जिले के लावालौंग थाना क्षेत्र में हुए पुलिस नक्सली मुठभेड़ में मिली ऐतिहासिक सफलता के बाद डीजीपी अजय कुमार सिंह ने एसपी समेत अन्य पुलिसकर्मियों को सम्मानित किया है। डीजीपी ने मुठभेड़ में शामिल जवानों का हौसला बढ़ाते हुए उनके बीच इनाम की राशि का वितरण भी किया। मौके पर सख्त अंदाज में डीजीपी ने नक्सलियों को खुली चुनौती दी है। उन्होंने कहा है कि नक्सलियों का समय अब पूरी तरह से समाप्त हो चुका है। या तो वह सरकार की आत्मसमर्पण नीति का लाभ उठाकर हथियार डालते हुए मुख्य धारा में शामिल हो जाएं, नहीं तो हमारे सुरक्षा बल उन्हें आमने-सामने की लड़ाई में ढेर कर देंगे। डीजीपी ने कहा है, Jharkhand पुलिस के लिए यह बड़ी सफलता है। उन्होंने कहा कि उग्रवाद उन्मूलन में Jharkhand पुलिस की चौतरफा कार्रवाई जारी है। Jharkhand पुलिस और सीआरपीएफ के कुशल नेतृत्व, रणनीति और दृढ़ संकल्प के साथ नक्सलियों के खात्मे के लिए कटिबद्ध है। डीजीपी ने दावा किया है कि अन्य नक्सली भी पुलिस की गोली से घायल हुए हैं, जिसकी पड़ताल जारी है। मुठभेड़ के बाद चतरा जिले के जवानों के हौसले बुलंद हैं।
जय भारत सत्याग्रह के तहत कांग्रेस ने निकाला मशाल शांति मार्च। जय भारत सत्याग्रह यात्रा कार्यक्रम के जरिए केंद्र सरकार के खिलाफ कांग्रेस ने हल्ला बोला है। Ranchi में मंगलवार शहीद चौक से राजभवन तक मशाल शांति मार्च निकाला गया। इस दौरान कांग्रेस के Jharkhand प्रभारी अविनाश पांडे ने जमकर केंद्र सरकार पर निशाना साधा। बता दें, जय भारत सत्याग्रह यात्रा कार्यक्रम के जरिए केंद्र की भाजपा सरकार पर निशाना साधने में जुटी कांग्रेस ने मंगलवार को राजधानी Ranchi के शहीद चौक से राजभवन तक मशाल शांति मार्च निकाला। इस कार्यक्रम में प्रदेश कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर, राज्य सरकार के मंत्री बन्ना गुप्ता, कृषि मंत्री बादल, विधायक नमन बिक्सर किगोड़ी और विधायक दीपिका सिंह पांडे सहित बड़ी संख्या में नेता और कार्यकर्ता शामिल हुए। कुर्मी समाज का अनिश्चितकालीन रेल चक्का जाम शुरू। आदिवासी कुर्मी समाज के द्वारा 5 अप्रैल को खड़गपुर रेल मंडल के खेमासूली और आद्रा रेल मंडल के कुस्तौर स्टेशन में अनिश्चितकालीन रेल चक्का जाम की घोषणा की गई है। यह रेल चक्का जाम 5 अप्रैल बुधवार सुबह 5 बजे से शुरू होगा, जिसको लेकर दक्षिण पूर्व रेलवे प्रशासन ने संरक्षण और सुरक्षा के दृष्टिकोण से चक्रधरपुर रेल मंडल से गुजरने वाली 14 ट्रेनों का परिचालन रद्द कर दिया है। इसके साथ ही 10 ट्रेनों को परिवर्तित मार्ग से और 2 ट्रेनों को शॉर्ट टर्मिनेट और शॉर्ट ओरिजेंटल पर चलाने का निर्णय लिया है। बता दें, Chakradharpur Gomo express, Dhanbad Tatanagar express, Tatanagar Danapur express, Tatanagar Asansol, Tatanagar MEMU special और दानापुर टाटानगर एक्सप्रेस ट्रेनें रद्द कर दी गई है। Jharkhand में सूचना आयोग के पंद्रह हजार से ज़्यादा एप्लीकेशन पेंडिंग। Jharkhand के लोगों को सूचना के अधिकार कानून का लाभ नहीं मिल पा रहा है। आयोग के पास पंद्रह हजार से अधिक आवेदन पेंडिंग में है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के हस्तक्षेप के बाद भी नहीं सुलझा पा रहा मसला। बता दें, Jharkhand के लोगों को आरटीआई के तहत सूचनाएं नहीं मिल रही है। मई 2020 के बाद से लोगों ने सूचना आयोग में आना भी छोड़ दिया है। Jharkhand महिला आयोग के फ्लोर पर सन्नाटा पसरा रहता है। वहीं लोकायुक्त दफ्तर का मुख्य गेट शायद ही कभी खुलता हो। बाल आयोग और मानवाधिकार आयोग जैसी करीब 12 संस्थाओं में अध्यक्ष और सदस्यों के पद रिक्त हैं। साठ चालीस पर छात्रों से बात के लिए मुख्यमंत्री तैयार। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता मनोज पांडे ने छात्रों से अपील करते हुए कहा है कि यदि कुछ बातों को रखनी है तो मुख्यमंत्री बातचीत करने के लिए तैयार हैं। छात्र कभी भी अपनी बातों को मुख्यमंत्री के समक्ष रख सकते हैं। उन्होंने इसे भारतीय जनता पार्टी की साजिश बताते हुए कहा है कि छात्र विपक्ष के बहकावे में न आए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी नहीं चाहती है कि एक युवा आदिवासी मुख्यमंत्री की जिस तरह से लोकप्रियता देश में बढ़ रही है वह आगे और भी बढ़ती रहे। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधते हुए कहा है कि जब रघुवर दास के शासनकाल में उन्नीस सौ पचासी कट ऑफ रखते हुए पचास प्रतिशत बाहरियों के लिए निर्धारित की गई थी तो उस समय आंदोलन क्यों नहीं हुआ? पचास पचास चलतो और साठ चालीस नहीं चलतो, ये कौन सा तरीका है?
जेएमएम के बैनर पर लिखा हेमंत सोरेन अमर रहे। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के चौवालीसवें स्थापना दिवस के मौके पर पार्टी की तरफ से हजारीबाग के संत कोलंबस कॉलेज मैदान में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। इस कार्यक्रम को लेकर तोरण द्वार भी बनाए गए थे। तोरण द्वार पर लगे बैनर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अमर रहे लिखा गया था, जो अनवरत लोगों का ध्यान अपनी ओर आकृष्ट कर रहा था, जिसे पढ़कर कार्यक्रम में शामिल होने आए लोग भी हैरान रह गए। बता दें, बीजेपी के सदर विधायक मनीष जायसवाल ने ट्वीट कर तुरंत द्वार पर लगे पोस्ट को हटा लिए जाने की बात कही, जिसके बाद आनन फानन में तुरंत द्वार पर लगे पोस्ट को उतारा गया। वहीं परिवहन मंत्री चंपाई सोरेन ने कहा कि कार्यक्रम संचालक की अज्ञातवास ऐसा हुआ है, पोस्टर छपाई में गड़बड़ी हुई है। सोशल मीडिया जैसे ही तुरंत द्वार का फोटो वायरल हुआ, इसे देखकर लोग भी हैरान रह गए। Jharkhand की राजनीति गलियारे में इस बात की चर्चा जोर शोर से होने लगी है। मुठभेड़ में ढेर माओवादी गौतम की पत्नी को झामुमो ने दिया था टिकट। चतरा में पुलिस नक्सली मुठभेड़ में ढेर 25 लाख का इनामी नक्सली गौतम पासवान की पत्नी मनोरमा देवी वर्ष 2014 के विधानसभा चुनाव में झामुमो के टिकट पर चुनाव मैदान में उतरी थी। हालांकि उन्हें करारी हार का सामना करना पड़ा था। बता दें, पलामू चतरा सीमा पर तीन अप्रैल को सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में मारे गए पांच इनामी नक्सली में सबसे खूंखार गौतम उर्फ सुरेश उर्फ अरुण उर्फ ब्रह्मदेव पासवान की पत्नी मनोरमा देवी को झामुमो ने 2014 के विधानसभा चुनाव में चतरा से अपना प्रत्याशी बनाया था। सरना झंडा उखाड़ने पर आठ को रांची बंद का निर्णय। सरना झंडा उखाड़ने के विरोध में सात अप्रैल को अल्बर्ट एका चौक पर मशाल जुलूस निकाला जाएगा। वहीं आठ को रांची बंद किया जाएगा। यह निर्णय करमटोली में हुई बैठक में लिया गया। बैठक में जगदीश पाहन, अलधर चंदन पाहन, सुकरा पाहन, सोमा पाहन ने कहा है कि उनकी धार्मिक भावनाओं को आहत करना घिनौना अपराध है। कोई भी असामाजिक तत्व आदिवासी समाज के धर्म को कुचलने का प्रयास करेगा तो उसे बर्दाश्त नहीं करेंगे।